कि आपके हाटों में सूजन है क्या आपके पैरों में सूजन है कि आपके सूजन होता है सभी यूटी फैमिल्य को एक बार फिर से नमस्कार और प्रनाम एक बार फिर से Official सत्रू सत्रंगी कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा ताकि आपको आगे आने वाली जो भी जनकारी है को समय पर मिलता रहे हम अपते लिए हमेशा कोसिश करते हैं कि नया जो हमारे डेली रूटीन में हमारे घरों में जो प्रशानी आते हैं उनसे जुरूए चीज़ें को हम लाने के को सि होता है जब यह हमें पता लग जाएगा कि कारण यह है तो साइध हम लोग को पास बहुत सारी सोलूसर मिल जाएगा साइध उसको टाल लेगा और दवाई की ज्यादा नौवत ना आए क्योंकि ऐसा हो जाने पर तो जानते हैं आप लोग को फिर मेडिसीन पर निर्वर होना पड़ता है और हमें डाक्त लोग पास जाना पड़ता है मेडिसीन लेना पड़ता है और खाना पड़ता है अगर हमें कारण अगर थोड़ा सा उसका पता लग जाएगा क्यों होता है तो करते हैं घ्री के परिशानय होता है इसी वारे रिचानी के कारण होता है यानि कि हमारे बोडी के स्इस्ञ्छमें करेंak सकता है स्कता है पैर तो इस कारन आता था उसकि从 कभी हम लोग ऐसा काम करते हैं जिसमें हमारे ज़्यादा आपनी कामें नहीं हो सकता है इसे हमारे तो इससे क्या होता है कि बहुँत सारी बहुत सारी समस्या होता है दायर ठीक रहेगा Cynthia तो कुल्हे प्रशान तो ऐसे नहीं हो ऑगे ऐसे बहुत साथ हुट अर द्यान द्द३शन पर भी आपको ध्यान दखनापने पड़ेगा ख्यास में करना परेगा कि क्या खाए क्या हमारे ले सही हो सकते हैं कि अगर आप साफम है तो ड्राइब फूट भी लिजे अपने खानों में बाकि तो आप हडThe सब्सव शेडियां बीट्ट सब्सक्राइब नहीं देपता है जो हमारे एक भार सुन्थ तरीके से जो चीज़ बनता है है जो युँओ भोजन बनाते हैं हमें सुब तरीकें से बंतें है घ्लें वो स्वादिश्च ना वने तो भी कुई बात ने L shakes मेंमें हमें मिलना चाहिए में मिल्ही जाते काने के हैवी डू अगा पते हैं इसके कारन सारी सारी संध्य कर देज्ट तो हमें करी सारी परिशानी को फ़न कर देता है आज की टाइम में अभीस्त बज़े से क्या करते हैं बाहर की चीज़ों को आदत लग जाती है तो हम किसी चीज़ के आदत नहीं बनानी है उसके कंट्रोल करना है और कोशिश करना रिटैंशन की कमी से बचने के लिए अबसे ज करके लिए सबसे बेस्ट बोगा चीज़ों चीज़े अगर हम लोग ने कर पाया ऐसा कर पाते हैं यह प्रोल्म से पहले बचा जा सकता है आज की वीडियो में यही कूंगा आप कोसिस करें अपनी डिली रूटिंग को अच्छा बनाने का कोसिस करें जब आप अपनी रूट छाने में अगर आप सक्क्रसम है तो आप घ्राइफूड ले सकते हैं बदाम ले सकते हैं काजू ले सकते हैं करोट ले सकते हैं यह सारी डाय हूं आप लेकर दियर यह सकते हैं अगर आपके घर में अरधनिया तो उसको भूनकर पीसकर एक गिलास में बनाकर उसको आपको पीना है तो यह सुबह साम पिएंगे तो इससे भी आपकी जो परिशानी है स्वैलिंग की उससे भी ठीक हो सकते हैं आज का वीडियो आपके लिए बहुत महत्कुन हुई होगी और नहीं जनकारी मिली होगी इससे साथ आपके जीबन में बहुत बजलाब रहा सकता है अगर अच्छा लगा हो तो जरूर इसे सब्सक्राइब किजी लाइक किजी और नमस्कार